जिस हिसाब से देश में जाति और धर्म का जहर फैला के सत्ता बनाए रखने की कोशिश हो रही है, किसी की भी, चाहे कोई भी करे, चाहे कोई एमएलए एमपी बनने के लिए करे या सरकार बनाने के लिए, वो सारे लोग दोषी हैं। ये तो रटा रटा रटाया तोते का डायलॉग है, ये फिल्मी डायलॉग है बीजेपी का। अरे बीजेपी और कांग्रेस ठेकेदार है क्या इस देश की? वो देशद्रोही है क्या? तुम ही देशभगत हो क्या? बीजेपी देशभगत है कि देश का ठेकेदार इन्होंने लिया हुआ क्या? ये लोग क्या तमाशा कर रहे हैं? हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान। अब लोगों के प्रश्नों के उत्तर कौन देगा? सरकार की ड्यूटी है, मर्जी नहीं है। किसी के बाप का नहीं है देश। इस देश का सबसे कायर अगर कोई प्राइम मिनिस्टरों में गिनती होगी तो नरेंद्र मोदी की होगी। जो मीडिया से डरता है, मीडिया से डरने का क्या मतलब है? जो देश के प्रश्नों से बचता है। इसलिए सबसे कायर प्रधानमंत्री फ्यूचर में शायद इस देश में ऐसा नहीं हो। दूध का दूध और पानी का पानी होता तो ये चीजें क्यों आती? और कैसे आज तक के चैनल पे गड़बड़ घोटाले के जिक्रा करते हुए तीन संपादक बैठे हैं जो ठेकेदार बने हुए हैं देश की, चोरों की तरह मुंह छुपाए हुए बैठे हैं लोग। ये गड़बड़, ये गड़बड़ नीचे के लोगों को बोलने की हिम्मत नहीं है। किसी चैनल बोलेंगे और चैनलों में वो खबर दिखाई जा रही है अभी भी जिसको सरकार चाहती है, क्योंकि
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहर के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहर के बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी बजा वाकिफ़ है, लेकिन देश से ही जुड़ी एक बहुत बड़ी खबर आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ, जो कि गुस्सा भी आ रहा है और ख़ुशी भी हो रही है। गुस्सा इस बात से आ रहा है कि ये SUPREME COURT के इतने सीनियर वकील ने खुले तौर पर ये कह दिया हमारे देश के वज़ीर आज़म को, जो फिल वक्त है, कि तारीख़ का, हमारे इंडिया की, हिंदुस्तान की तारीख़ का सबसे कमज़ोर, सबसे झूठा और सबसे डरपोक वज़ीर आज़म ये है। इसके अलावा कोई ऐसा वज़ीर आज़म हमारे पास प्राइम मिनिस्टर पैदा नहीं हुआ। ये आज तक मीडिया में कभी आया नहीं, ना मीडिया से कभी बात करता, ना कोई सवालात का जवाब देता। इससे कोई सवाल पूछे अगरचे तो उसको अंदर भेज देता, वो चैनल बंद करा देता। ये कहाँ का प्राइम मिनिस्टर, कौन सी दुनिया की कौन सी कंट्री का ऐसा है? और ये देश किसी के भी बाप की जागीर नहीं है, चाहे वो कांग्रेस का हो, चाहे वो एनडीए का हो, बीजेपी का हो, किसी के बाप का देश नहीं है। ये नौकर है देश के, लेकिन ये अपने आप को कुछ और समझ बैठे। ये इनकी ये गलत फहमी है, कुछ और समझ बैठे। ये बड़ी तकलीफ हो रही भाई मेरे को, मेरे को अच्छा नहीं, मेरे को तो अच्छा नहीं महसूस हो रहा भाई। एक देश के वजीर आजम को ऐसा बोल सकता है क्या कोई? मेरे को बड़ी तकलीफ हो रही भाई। नहीं बोलना चाहिए था इन्हों ऐसा, बहुत गलत बोल दिए इन्हों, नहीं बोलना चाहिए था। और खुले तौर पर ये कह दिए इन्हों कि ऐसे लोगों को देश में खुला फिरने की छूट नहीं देना चाहिए। ये देश को खतरा है, देशवासियों को खतरा है, ये कह दिया है सीनियर वकील साहब ने। इनके इन बातों से मेरे को बड़ी तकलीफ भी, बड़ा दिल में दर्द हुआ भाई कि ऐसा नहीं बोल सकते भाई। ये चीजें एक प्राइम मिनिस्टर को तुम ऐसा डरपोक और इस तरीके से ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकते, ऐसा कह दिया है इन्होंने। बड़ी तकलीफ पहुंची भाई मेरे को। इसलिए आप लोग भी जानना जरूरी था कि ये चीज को क्या हो रहा है और ये हमारे प्राइम मिनिस्टर को क्या क्या बोल रहा है, डंके की चोट पे बोल रहा है। एक टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कह रहे हैं वो, और वो जब चाहे हर तरीके का चैलेंज कर रहे हैं उसको, वो हर वो चीज के लिए तैयार है। और ऐसे सबूत, ऐसे पुख्ता दस्तावेजात देंगे कि ये कभी सूरत भी नहीं दिखा पाएगा। ये कहना है इनका, जो कि मेरे को बड़ी तकलीफ हो रही है भाई, क्योंकि मैं एक, एक भारतीय होने के नाते, एक इंडियन होने के नाते एक शर्म महसूस हो रही मेरे को, क्योंकि अब ये उसकी खबर को सारी दुनिया ने देखा है, सारी दुनिया ने देखा है। और हमारे गोदी मीडिया के भी कुछ चैनल ने देखे हैं जो वाहवाही शाबाशगी में तारीफें करते हुए इनके दिने पूरे नहीं होते, इनकी मियाद ख़त्म नहीं होती, क्योंकि ये जब से बने हैं, जब से पैदावार है इनकी, यही काम करते हुए आ रहे हैं। एक खुले तौर पे खुला चैलेंज कर दिया उन्होंने। अब ये लोगों में हिम्मत है, अगरचे जरी भी इनमें शर्म नाम की चीज़ है, तो उससे डिबेट करो, उस सीनियर वकील साहब से, उनसे डिबेट करो, उनसे सवालात करो, पता चल जाएगा, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। कब तक ये लोग ऐसी गुमराह करते रहेंगे, देशवासियों को परेशान करते रहेंगे, देशवासियों को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे देशवासियों को, लेकिन कोई देशवासी अब नहीं बनेगा, क्योंकि हर चीज़ का पता चल चुका है।
अब सच्चाई पूरे देशवासियों के सामने आ चुकी है। ये कब तक गुमराह कर सकते हैं, कब तक बेखौफ बना सकते हैं? नहीं बना सकते, हरगिज़ नहीं बना सकते। अब रात दिन जब इसकी तारीफ करते हुए नहीं थकते ये लोग, इसके बारे में बताते हुए और इसकी इसको शाबाशगी देते हुए, इसके बारे में गलत गलत बातें करते हुए नहीं थकते। अब ये सामने से इतना बड़ा चैलेंज कर रहा है और इतनी बे बेइज्जती कर रहा है और ऐसे बेतुके बातें कर रहा है, तो यानी कुछ अगरचे उसके पास सच्चाई नाम की चीज़ होगी, हकीकत होगी और उसके पास सबूत है बोल रहा है, तो ये चीज़ें उससे डिबेट करना चाहिए ना भाई गोदी मीडिया को, सामने आना चाहिए ना भाई गोदी मीडिया को कि हकीकत जब भी पता चलेगी कि सच्चाई क्या है, यानी सारे देशवासी जानेंगे हकीकत क्या है। देशवासियों के आंखों पे जो पट्टी बांधी हुई है शायद वो खुल जाएगी, जो दिमाग के अंदर जो चीज़ भरे हुई है वो खाली हो जाएगा। लेकिन ये लोग नहीं करेंगे ऐसा। क्यों नहीं करेंगे ये आप भी जानते हैं, मैं बोलने की ज़रूरत नहीं है। फिर मैं बोला तो ऐसा बोला बोल के गप बोल के लग जाता जाके, बड़ी तकलीफ हो जाती। इसीलिए जितना हो सके बंद अल्फाजों में कहना ही मुनासिब है और वही वाजिब है, वही वाजिब है। बहरकेफ मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, ये चीज़ें सुनकर बड़ा ताज्जुब महसूस हुआ मेरे को, थोड़ी तकलीफ भी हुई, थोड़ा अफसोस भी हुआ, थोड़ी शर्म भी आई, क्योंकि हम भी वही देश के वासी हैं जो देश में गंगा बहती है, जो देश में गंगा बहती है। ये इतने ख़तरनाक तरीके से कह दिया इन्होंने कि इनके जब दिल में आता है कांग कांग्रेस को कोसना या कांग्रेस उसको कोसना, ना कांग्रेस के बाप का देश है ना बीजेपी के बाप का देश है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ भाई, ये सीनियर वकील साहब कह रहे हैं और बाज़ाब्ता जो है सो वह इंटरव्यू दे रहे हैं एक टीवी चैनल से <clears throat> बात करते हुए। ये तो ये सुनकर तो हमको तकलीफ हो रही है कि ये उन्होंने ऐसा कह दिया, कौन से भर्रे पे कहा। और दूसरी चीज़ उन्होंने साफ अल्फाजों में ये भी कह दिया है कि जहाँ चाहे जब चाहे जो चैनल वाले उसको बुलाए उसके साथ वो डिबेट करने के लिए तैयार है, हर चीज़ का जवाब देंगे वो और हर प्रूफ को सामने रखेंगे वो। और उनके पास ऐसे कुछ दस्तावेजात हैं जो साबित भी करेंगे, जो बताएंगे भी। अब यानी अब क्या करें, करे तो क्या करे, आप लोग बेहतर जानते हैं। बहरहाल के बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए और देखिए क्या हो रहा है ये। अभी आगे आगे देखिए और क्या दिन देखना पड़ेगा हमको। सच्चाई भी मालूम हो रही है और हकीकत से भी पर्दा उठ रहा है। ये चीज़ों का तो हमको पहले से ही पता है, लेकिन अब आप लोगों के आंखें भी खुलेगी और काना भी साफ होंगे। अब आप लोगों को सही तरीके से सुनाई भी देगा, आंखों में का मैल भी निकलेगा, आप लोगों को दिखाई भी देगा। अब आप लोग ये नहीं कह सकते उस सीनियर वकील को जो कितनी बड़ी उम्र के और इतने सीनियर है, उन्होंने गलत कह रहे हैं, उन्होंने तो कोई पार्टी की तायीद नहीं कर रहे, ना कोई पार्टी की तारीफ कर रहे, ना तायीद ना तारीफ, जो है सच्चाई बता रहे हैं और दोनों पार्टियों के बारे में बोल रहे हैं वो। इन्हों ना इनके बाप का माल है, ना देश, ना उनके बाप का माल है। ये गंदगी ये लोग जो फैला रहे हैं, कब तक फैलाएंगे, इनको हासिल क्या होगा? उनका ये कहना है, कोई बात गलत नहीं है, बात तो बिल्कुल सौ आने सच है, बात तो बिल्कुल सही है। बहरकैफ मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपने इस भाई को भी दुआ में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।